Welcome to AM Educator. आज हम पढ़ने वाले हैं कि twins babies फॉर्म कैसे होते हैं। मैं आशा कर रही हूँ कि आपको मेरी लैंग्वेज अच्छी तरह से समझ में आ रही है और मैं कोशिश करती हूँ कि रोज़ कुछ डिटेल में समझाने की कोशिश करूँ। हाँ, मैं जानती हूँ कि मैं बहुत दिनों के बाद आज वीडियो डाल रही हूँ बिकॉज़ मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। तो आपकी इसी कॉपरेशन और इसी सपोर्ट से मैं आज का वीडियो लाई हूँ। आप सबका स्वागत कर रही हूँ। आज हम पढ़ने वाले हैं कि twins babies क्या होता है। तो सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं कि twins क्या होते हैं। जब एक ही साथ में दो एम्ब्रियो डेवलप हो माँ के पेट के अंदर और दो नए ऑफस्प्रिंग का जन्म हो एक ही बारी में, जैसे पहला बेबी फॉर्म हुआ उसके दो या तीन मिनट के बाद दूसरा बेबी फॉर्म हुआ, तो वो दो बेबी एक साथ में फॉर्म होने वाली चीज़ को हम बोलते हैं twins और उन्हें twins babies भी कहा जाता है। ये जो twins babies है ये एक्चुअल में दो टाइप्स में डिवाइडेड है, एक है मोनोजायोटिक और दूसरा है डाइजायोटिक। तो हम मोनोजायोटिक twins क्या होता है वो समझ लेते हैं। मोनोजायोटिक twins ये twins हैं जो एक सिंगल एम्ब्रियो से बनते हैं, जो स्टार्टिंग डेज में होते हैं eight to eight to twelve days के बीच में जब जाइगोट फॉर्म होता है तब वो एम्ब्रियो, एक सिंगल एम्ब्रियो दो में डिवाइड हो जाए और दो अलग ही बेबी का जनरेशन हो, उसे हम कहते हैं मोनोजायोटिक। ये जो जायोटिक मोनोजायोटिक twins होते हैं ना, वो जेनेटिकली सेम होता है, दिखने में भी सेम होता है, उनका अपीयरेंसेस भी सेम होता है, उनका जेंडर भी सेम होता है। वही नहीं, उसके साथ-साथ उनका पूरा बॉडी स्ट्रक्चर भी सेम होता है, उनका दिखना भी सेम होता है, उनकी दिखावट भी सेम होती है और जेंडर भी सेम होता है। बट इस टाइम पे एक प्रॉब्लम भी हो सकती है, जब मोनोजायोटिक में अगर जायो, अ, जाइगोट अच्छी तरह से डिवाइड नहीं हुआ तो वो जॉइंट फैमिली, जॉइंट एम्ब्रियो भी जनरेट कर सकता है, या बेबी जो जुड़ा हुआ हो, उनके ऑर्गन्स जुड़े हुए हो, या उनका बॉडी का पार्ट जुड़ा हुआ हो, ऐसे भी twins जनरेट हो सकते हैं। तो मोनोजायोटिक जो बहुत ही कॉमनली देखा जाता है, बट इसमें कुछ पार्ट्स जुड़े हुए भी हो सकते हैं। तो ये तो हो गया मोनोजायोटिक twins. दूसरा है डाइजायोटिक twins. अब आप सोचेंगे कि डाई, डाई का मतलब दो एम्ब्रियो, मतलब होता क्या है कि एक ही साथ में जब यूटेरस दो तरीके के ओसाइट्स जनरेट करे, दो अंडे फॉर्म करेगा, एक अंडे में एक sperm चला जाएगा, दूसरे अंडे में दूसरा sperm चला जाएगा, ऐसे करके दो एम्ब्रियो जनरेट होंगे। दो एम्ब्रियो अलग होंगे जेनेटिकली, वो मेल और फीमेल भी हो सकते हैं या गर्ल बॉय भी हो सकता है, ठीक है। मतलब वो दो जाइगोट को जनरेट कर रहा है, उसे डाइजायोटिक twins कहा जाता है, जो सेपरेट sperm से फॉर्म्ड होता है, इसीलिए वो मेल और फीमेल बन सकते हैं। ये जेनेटिकली डिफरेंट होता है, दिखने में भी डिफरेंट होते हैं, जिसे डाइजायोटिक twins कहते हैं। तो आपने ये भी डाइजायोटिक twins को भी देखा होगा जो कॉमनली है। ये तो था twins. आशा कर रही हूँ कि आपको आज का टॉपिक अच्छी तरह से समझ में आया होगा। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही है तो प्लीज़ एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching. हम ऐसी ही वीडियोस लाते रहेंगे। Thank you.